नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मुकेश और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल big Jankari. आज के इस वीडियो में मैं आपको पोस्ट ऑफिस के आरडी अकाउंट को किस प्रकार से ओपन किया जाता है और फॉर्म फिलअप किया जाता है उसके बारे में बताऊंगा। बहुत ही सिंपल प्रोसेस है, इस वीडियो में आपको पता चलेगा। अगर आप सिंगल अकाउंट ओपन करना चाहते हैं या जॉइंट अकाउंट ओपन करना चाहते हैं या फिर माइनर के नाम से आरडी अकाउंट ओपन करना चाहते हैं तो किस प्रकार से इस फॉर्म को फिलअप किया जाता है उसके बारे में आपको इस वीडियो में जानकारी मिलेगी। तो वीडियो को पूरा लास्ट तक जरूर देखिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो ये है वो एप्लीकेशन फॉर्म। इस फॉर्म के द्वारा आप अपने पोस्ट ऑफिस में आरडी अकाउंट ओपन कर सकते हैं। इस फॉर्म की लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा या फिर आप अपने हमारे Telegram Channel से भी उसे डाउनलोड कर सकते हैं। Telegram Channel की भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सबसे पहले टू द पोस्ट मास्टर, यहाँ आपको पोस्ट ऑफिस का जो है नाम लिखना है और साथ ही यहाँ पर अगर आपका पोस्ट ऑफिस में सेविंग्स अकाउंट है तो आपको कोई भी डॉक्यूमेंट की ज़रूरत नहीं है, ना ही फोटो की ज़रूरत है। Post office savings अकाउंट का C F I D number होता है जो कि आपको यहाँ पर फिलअप करना रहता है। सी एफ I D आप यहाँ पर फिलअप कर सकते हैं। और अगर आपका सी एफ I D नहीं है पोस्ट ऑफिस की तो आपको डॉक्यूमेंट में देना होगा फोटो जो कि यहाँ पर पेस्ट होगी। साथ ही आपको एक I D proof और एड्रेस प्रूफ देना होगा। अब यहाँ पर बताते हैं अगर आप अपने नाम से ओपन करने जा रहे हैं, यहाँ पहले मैं आपको माइनर के नाम से हिसाब से बता देता हूँ। तो आपको यहाँ पर अपना नाम लिखना होगा, गार्डियन का जो भी नाम है यहाँ लिखना होगा, चाहे वो एप्लीकेंट हो या गार्डियन हो, यहाँ नाम लिखना होगा। और आप आरडी स्कीम में ओपन करने जा रहे हैं तो यहाँ आपको आरडी लिखना है, साथ ही यहाँ आरडी पे आप टिक कर देंगे। अब यहाँ नेक्स्ट आ जाते हैं, यह जो पहला पॉइंट है आप देख सकते हैं चेकबुक रिक्वायर्ड, ये है सेविंग्स अकाउंट के लिए, तो इसको छोड़ देंगे। अब सेकंड आ जाता है अकाउंट होल्डर टाइप। अगर आप सिंगल अकाउंट खोल रहे हैं तो आपको सिंगल पे टिक करना है, माइनर थ्रू गार्डियन खोल रहे हैं तो माइनर थ्रू गार्डियन पे टिक करना है, और person of unsound mind through guardian, तो आप जो आपका जो रिक्वायरमेंट है आप उससे, तो यहाँ पर मैं माइनर थ्रू गार्डियन के हिसाब से खोलने जा रहा हूँ तो यहाँ पर मैंने टिक कर दिया। अब यहाँ थर्ड पॉइंट की बात करें तो यहाँ सिंगल अकाउंट अगर है तो सिंगल पे आप टिक करेंगे, जॉइंट भी अगर आप ओपन कर रहे हैं यानी कि आइदर और सर्वाइवर तो आपको यहाँ टिक करना है, और जॉइंट ए ऑल और सर्वाइवर। इसका डिफरेंस ये है, अगर जॉइंट बी आप करते हैं तो कोई भी एक पर्सन साइन करके विड्रॉ कर सकता है, और जॉइंट ए करते हैं तो दोनों ही पर्सन के सिग्नेचर जरूरत होंगे। तो ये जैसे कि सिंगल है तो यहाँ पर सिंगल पे मैंने टिक कर दिया। अब यहाँ पॉइंट आती है वन की, ये है अगर आप माइनर के नाम से आरडी अकाउंट ओपन करने जा रहे हैं पोस्ट ऑफिस में तो यहाँ पर आपको नेम ऑफ द माइनर, यहाँ चाइल्ड का नाम लिखना है, उसका डेट ऑफ बर्थ लिखना है, मेल फीमेल यहाँ पर लिखना है, साथ ही उसके जो नेचुरल गार्डियन है यहाँ पर उनका नाम लिखना है। और यहाँ पॉइंट टू में आप देख सकते हैं detail of proof of age, तो आप जो भी आधार कार्ड, बर्थ सर्टिफिकेट कुछ भी सबमिट कर रहे हैं तो उसका यहाँ पर डॉक्यूमेंट का नाम और उसका रेफरेंस नंबर आपको यहाँ फिलअप कर देना है। पॉइंट टू में आप यहाँ देख सकते हैं, यहाँ पर आपको लिखना है कितने अमाउंट के आप आरडी ओपन करने जा रहे हैं। तो जैसे कि मैं यहाँ दो हज़ार रुपये का एग्जांपल लिया हूँ, दो हज़ार रुपये आपको फिगर और वर्ड्स में यहाँ पर भर्ती कर देना है। कैश अगर दे रहे हैं तो कैश आपको सिंपली लिखना है। अब इसके नीचे आ जाते हैं पर्टिकुलर्स में। तो यहाँ पर मैं आपको और एक चीज़ बता देना चाहता हूँ, अगर आपको माइनर के नाम से नहीं करना है अकाउंट, सिंगल कर रहे हैं तो ये वाला जो पार्ट है इस पार्ट को आपको फिलअप नहीं करना है। और माइनर के नाम से अगर आप ओपन कर रहे हैं तो ये पार्ट आपका फिलअप करना कंपलसरी है। अब यहाँ पर हम देख लेते हैं, जैसे कि माइनर का नाम है तो गार्डियन या एप्लीकेंट का नाम है अमित अग्रवाल, यहाँ फिर फिलअप कर दिया गया है। और सेकंड पॉइंट में यहाँ दिया है name of husband father mother. अब यहाँ आपको कंफ्यूजन नहीं होना है, यहाँ अगर फादर का नाम लिखना है तो ऐसा नहीं कि बच्चे के फादर का नाम लिखना है, जो कि ऑलरेडी हमने यहाँ लिख चुका है। यहाँ पर लिखा जाएगा जो पेरेंट्स है उसके फादर का नाम, तो यहाँ पर आपको यहाँ देखिए अमित फादर नेम, तो ये अमित के फादर का नाम यहाँ पर लिखा जाएगा। जेंडर में आप मेल फीमेल जो भी आप लिख सकते हैं। बर्थ डेट ऑफ बर्थ यहाँ आपको लिखना है, आधार नंबर लिखना है, पैन नंबर लिखना है। ये सब जो डिटेल्स है ये एप्लीकेंट यानी कि गार्डियन का या एप्लीकेंट की होगी। अगर सिंगल आप ओपन कर रहे हैं तो ये सिंगल कलम आपको भर्ती करना है, और सेकंड होल्डर ज्वाइन कर रहे हैं तो यहाँ सेकंड थर्ड का ऑप्शन दिया गया। तो अब यहाँ पर आ जाते हैं सी I F. अगर आपके ऑलरेडी सी I F I D है, आप देख सकते हैं सी I F I D, तो आपको यहाँ C I F I D number लिखना है। प्रेजेंट एड्रेस में आपको अपना एड्रेस लिखना है, साथ ही परमानेंट एड्रेस अगर सेम है तो यहाँ आपको सिंपली सेम लिख देना है। मोबाइल नंबर आप जरूर लिखिएगा क्योंकि एस एम एस वगैरह अभी आने लग गए हैं। ईमेल आईडी आप लिख सकते हैं। आईडी प्रूफ में अगर आप पैन कार्ड दे रहे हैं तो पैन कार्ड और उसका नंबर लिखना है, और एड्रेस प्रूफ में आधार कार्ड दे रहे हैं तो उसका नंबर लिखना है। तो जो भी आप डॉक्यूमेंट्स दे रहे हैं उसका यहाँ पर नाम और नंबर जरूर लिखना है। अब यहाँ नीचे आ जाते हैं, यहाँ स्पेसिफिक सिग्नेचर दिया हुआ है, तो यहाँ तीन सिग्नेचर आपको यहाँ करने होंगे और साथ ही नाम लिखना होगा। तो फ्रेंड्स ये बहुत ही सिंपल है। अब इसके पीछे की तरफ देख लेते हैं हम, पीछे में हमको क्या फिलअप करना है। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं डिक्लेरेशन दिया गया है जो कि रूल्स और रेगुलेशन के बारे में बताया गया है, तो हमको यहाँ कुछ नहीं करना है। फोर्थ नंबर पॉइंट में आप देख सकते हैं एम पी के वाई एजेंट, यहाँ आर डी अगर आप एजेंट के थ्रू करवा रहे हैं तो यहाँ एजेंट का अपना नाम, ऑथोरिटी नंबर और डेट ऑफ वैलिडिटी एजेंट यहाँ पर डालते हैं। अब मेन इंपॉर्टेंट पॉइंट की अगर मैं बात करूँ तो ये वाला है जो कि बहुत लोगों को पता नहीं रहता है फॉर्म फिलअप करते समय, स्टैंडिंग इंस्ट्रक्शन का फॉर्म। इसमें क्या होता है, अगर आप चाहते हैं कि आपके आरडी में ऑटोमेटिक हर महीना सेविंग्स अकाउंट से आपके आरडी अकाउंट में डिपॉजिट हो जाए तो उसके लिए ये कलम यूज होता है। यहाँ सेविंग्स अकाउंट यानी कि Post Office Savings Account से ही आपका अकाउंट से पैसा कटेगा जो कि आरडी में डिपॉजिट होगा। बैंक सेविंग्स अकाउंट से अभी इसकी फीचर चालू नहीं हुई है। तो अगर सेविंग्स अकाउंट है तो आपको हर महीना पोस्ट ऑफिस जाकर आरडी में डिपॉजिट करने की ज़रूरत नहीं है लाइन में खड़े होकर घंटों तक। तो आप ये अगर यहाँ पर लिख देते हैं तो आपको क्या लिखना होगा, यहाँ आप देख सकते हैं S B to R D का ऑप्शन दिया हुआ है। तो आपको सिंपली लिखना है transfer from S B account number, ये आपका जो भी एस बी अकाउंट नंबर है वो यहाँ पर आप लिख देंगे तो वो हर महीने की पंद्रह तारीख के अंदर, हर महीने की पंद्रह तारीख को ही वो ऑटोमेटिक क्रेडिट हो जाएगा आरडी अकाउंट में, सेविंग्स अकाउंट से डेबिट होगा। तो आपको ये ध्यान में रखना है, आपके अकाउंट में बैलेंस होना चाहिए। अगर आप बैलेंस मेंटेन नहीं रखते हैं तो वो उस महीना डिपॉजिट नहीं होगा और आपको मैनुअली जाकर उधर विजिट करके डिपॉजिट करना होगा। या फिर बहुत सारे ऑप्शन है, अगर आपने इंटरनेट बैंकिंग लिया हुआ तो आप इंटरनेट बैंकिंग से कर सकते हैं, या फिर आईपीपी का एप्लीकेशन है तो आईपीपी के थ्रू भी आरडी में डिपॉजिट कर सकते हैं। अब बाकी के पॉइंट्स अपने को छोड़ देना है। यहाँ पर सिंपली सिग्नेचर और थंब इंप्रेशन ऑफ एप्लीकेंट, तो यहाँ पर साइन कर देना है। फिर यहाँ नॉमिनेशन की बात आती है। पहले क्या होता था, अगर आप माइनर के नाम से खोलते थे या जॉइंट खोलते थे तो आपको नॉमिनेशन कंपलसरी नहीं था, बट अभी आप माइनर के नाम से भी अगर खोलते हैं या जॉइंट अकाउंट भी खोलते हैं तो नॉमिनी अभी कंपलसरी हो गया। तो यहाँ सिंपली आपको अपना नाम लिखना है और जो स्कीम में आप निवेश कर रहे हैं वो स्कीम का यहाँ नाम लिखना है। नॉमिनी की डिटेल्स आपको यहाँ भर्ती कर देनी है। तो यहाँ नॉमिनी आप देखिए, नॉमिनी में अमित अग्रवाल है सपोज, तो उसने अपनी वाइफ को नॉमिनी बनाया प्रिया अग्रवाल, वाइफ यहाँ पर लिखना है, name of nominee and relationship, address आप लिख सकते हैं, आधार ऑप्शनल है, और शेयर जो है हंड्रेड परसेंट आप अगर एक नॉमिनी रख रहे हैं तो हंड्रेड परसेंट, दो नॉमिनी रख रहे हैं तो फिफ्टी फिफ्टी परसेंट आपको यहाँ मेंशन करना है। साथ ही अगर नॉमिनी माइनर है तो उसके गार्डियंस की डिटेल भी यहाँ पर आपको नीचे मेंशन करनी है। अब यहाँ पर विटनेस की अगर बात करें, यहाँ लिखा हुआ है in case of applicant is are illiterate, तो इस केस में विटनेस की जरूरत रहती है, पर बहुत सारे जगह में विटनेस यहाँ डालना पड़ जाता है, तो आप ये विटनेस डाल सकते हैं। मैं यहाँ पर आपको और एक कंफर्म करना चाहूँगा, विटनेस ये नहीं है कि ज़रूरी उसका पोस्ट ऑफिस में कोई अकाउंट हो, विटनेस यहाँ पर कोई भी पर्सन हो सकता है। और उसके बाद यहाँ पर आपको सिग्नेचर कर देना है। तो फ्रेंड्स ये बहुत ही सिंपल फॉर्म था, आपने देखा किस प्रकार से ये फिलअप किया जाता है। इसके साथ और एक फॉर्म लगता है जो कि डिपॉजिट फॉर्म होता है, तो कुछ इस प्रकार का है। ये डिपॉजिट फॉर्म आपको लगाना है, एस बी वन जीरो थ्री है इसका नंबर। तो ये वाला फॉर्म आप देख सकते हैं, यहाँ आपका आपको पोस्ट ऑफिस का नाम लिखना है, आरडी पे टिक कर देना है और आपको सिंपली यहाँ पर अपना नाम लिखना है। आप जितने अमाउंट की आरडी खोलने जा रहे हैं यहाँ पर आपको फिगर वर्ड्स में लिखना है और फिगर में लिखना है, और कैश में आप डिपॉजिट कर रहे हैं तो कैश, और यहाँ पर आपको अपना सिग्नेचर कर देना है। तो ये फ्रेंड्स बहुत ही सिंपल था। अगर आपका ऑलरेडी सी एफ I D है तो आपको सिर्फ ये डिपॉजिट स्लिप और ये अकाउंट ओपनिंग फॉर्म ही देना है। बट अगर आपका सी एफ I D नहीं है और आप फ्रेश आर डी ओपन करने जा रहे हैं तो आपको इनके साथ एक के वाई सी डॉक्यूमेंट भी देना, जो कि इस प्रकार का है। तो आप यहाँ देख सकते हैं। तो ये जो के वाई सी फॉर्म है, आपको यहाँ पर के वाई सी में यहाँ पर सिग्नेचर एक यहाँ करना है, एक सेकंड यहाँ पर करना है और एक फ़ोटो यहाँ पर भी आपको लगानी होगी। और साथ ही आपका जो यहाँ पर डिटेल्स है वो आप सिंपली यहाँ पर फिलअप कर देंगे और आपने जो डॉक्यूमेंट दिया होगा पैन और आधार, उसका नाम और नंबर यहाँ पर लिखना है और साथ ही नीचे में आप यहाँ सिग्नेचर करना है। ये के वाई सी फॉर्म किस प्रकार से फिलअप किया जाता है ऑलरेडी ये तो मैंने बता दिया सिंपली। अगर पूरा डिटेल में देखना चाहते हैं तो इसके ऊपर मैंने कंप्लीट वीडियो बनाई हुई है, इसकी वीडियो की लिंक भी मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, तो उसको जरूर देखिएगा। साथ ही आरडी स्कीम के ऊपर मैंने पूरी डिटेल वीडियो बनाई हुई है, चार्ट के माध्यम से कैलकुलेटर के साथ मैच्योरिटी अमाउंट भी इसमें डिस्कस किया गया है। तो अगर आप जानना चाहते हैं कि कितना रुपये निवेश करके आपको कितना मैच्योरिटी अमाउंट मिलेगा तो उस वीडियो की भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, उस वीडियो को भी जरूर देखिएगा। और साथ ही फ्रेंड्स वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर भी कीजिएगा ताकि और भी लोग इस वीडियो को देखकर फॉर्म किस प्रकार से भरा जाता है जान सकें। और ये जो फॉर्म मैंने बताया ये फॉर्म हर किसी के लिए, हर स्कीम में निवेश करने के लिए यही फॉर्म यूज़ होता है, तो ये हर किसी फॉर्म के लिए आप यही प्रोसेस यूटिलाइज करके कर सकते हैं। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा ताकि जब भी मैं इस प्रकार के वीडियोस पोस्ट करूँ उसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलते रहे। Thank you.